अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। गाइस आज की इस वीडियो में हम PUBG test करने वाले हैं tecno Spark 7 Pro का। ये स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा डिसेंट स्पेसिफिकेशंस के साथ लॉन्च हुआ है। इसमें भाई मिल रहा है हीलियो जी एटी का चिपसेट और उसके अलावा इसमें आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी मिल रहा है। अब अच्छा सीपीयू है और रिफ्रेश रेट भी अच्छा है, आपको होपफुली गेमिंग का एक्सपीरियंस स्मूथ मिलना चाहिए। आज की इस वीडियो में देखेंगे कि इस फ़ोन पर PUBG खेलने से बैटरी कितनी ड्रेन होती है, Heating इशू आता है या फिर नहीं आता, उसके अलावा लैग्स वगैरह आते हैं या फिर नहीं आते, किस हद तक अच्छा परफॉर्म करता है ये फ़ोन, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। भाई वीडियो पसंद आए तो आपको पता ही है कि चैनल को सब्सक्राइब करने का भी एक ऑप्शन होता है, उसको अगर आप सब्सक्राइब कर लें तो आपको आने वाली वीडियोज़ मिलती रहती हैं। अब गाइज़ आपने comment लाजमी करना है कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और आप आइंदा आने वाले दिनों में और कौन से फ़ोन का इस तरह का PUBG test देखना चाहते हो। Without any further delay let's get started. तो गाइज़ ये है tecno Spark 7 Pro। जल्दी से पहले इसका टेम्परेचर टेस्ट कर लेते हैं। मैंने अभी अभी इसको चार्जिंग से उतारा है और फ्रंट वाली साइड पे इस टाइम 101 डिग्री फ़ारेनहाइट है और बैक वाली साइड पे टेम्परेचर की बात करें तो भाई बैक वाली साइड पे सिचुएशन तकरीबन सेम ही है, 100 डिग्री फ़ारेनहाइट है और 77 डिग्री सेल्सियस है। अब PUBG को ओपन कर लेते हैं और आपको दिखाता हूं कि एक्चुअली में ये स्मार्टफोन PUBG में कैसा परफॉर्म करता है। सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे, कैसे Battery Drain कर रहा है, कैसे इसका टेम्परेचर बढ़ रहा है और कैसे लैग्स वगैरह आ रहे हैं, सारा कुछ आपको बिल्कुल डिटेल में बताऊँगा। जैसा कि मैंने आपको पहले अनबॉक्सिंग की वीडियो में बताया था, यहाँ पे टेक्नो की तरफ से गिव अवे है आपके लिए, तो आपने अनबॉक्सिंग वाली वीडियो लाजमी देखनी है। टेक्नो के हाई पॉड्स का गिव अवे है, अनबॉक्सिंग वाली वीडियो में सारी डिटेल्स बताई हैं आपको, तो वो वीडियो लाजमी देखिएगा। तकरीबन 16 मई को इसका रिज़ल्ट अनाउंस होगा। तो अब आती हैं वापस PUBG की तरफ। भाई सबसे पहले आपको दिखा दूं, इस टाइम इसकी बैटरी है 46% और अभी देखेंगे आगे, मैं टाइमर स्टार्ट कर देता हूं, आपको अंदाज़ा हो जाएगा। आप यहाँ पे PUBG की सेटिंग्स में जाके देख सकते हैं, यहाँ पे आप खेल सकते हैं फुल एच डी तक, I think H D settings तक आप खेल सकते हैं, एच डी ग्राफिक्स तक। अगर आप यहाँ पे बैलेंस ग्राफिक्स पे जाते हैं तो आपको अल्ट्रा फ्रेम रेट्स का भी ऑप्शन मिल जाता है, लेकिन जैसे ही आप एच डी ग्राफिक्स पे क्लिक करते हैं तो आपको सिर्फ हाई फ्रेम रेट्स तक का ऑप्शन मिलता है। यानी आप अगर आप बैलेंस पे या स्मूथ पे खेलेंगे तो आपको 40 एफ पी एस बड़े आराम से मिल जाएंगे। ये मैं अभी कह रहा हूँ, अभी आगे गेम खेल के देखते हैं तो पता चलता है। इसमें भाई जायरोस्कोप आपको नहीं मिलता। बहुत सारे लोग कहते हैं कि जायरोस्कोप का बताया करें, तो भाई यहाँ पे देख लें, जायरोस्कोप का फीचर इसमें भाई आपको नहीं मिलता, आप ऑन भी नहीं कर सकते। तो यहाँ पे दो तीन मैच खेलेंगे। सबसे पहले एक टी डी एम मैच लगा लेते हैं। यहाँ पे टी डी एम मैच शुरू हो चुका है और आपके सामने है इस टाइम ये फ़ोन कुछ इस तरह से परफॉर्म कर रहा है। ऑनेस्टली स्पीकिंग टीडीएम मैच में ज़्यादा मसला मुझे नहीं लग रहा, काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है यहाँ पे गेम प्ले और कोई लैग नहीं आ रहा। मैं यार बहुत ज़्यादा कोशिश की एफपीएस मीटर को इंस्टॉल करने की, लेकिन मैं नहीं कर पाया इस फ़ोन में। आ, सही से वर्क नहीं कर रहा था, उसका प्रोसीजर ज़रा अलग है, आगे से इंशाल्लाह कोशिश करूँगा। लेकिन यहाँ पे आपको अंदाज़ा हो रहा है कि इस टाइम इसका गेम प्ले टीडीएम मैच में तो काफ़ी बेहतर है। आप परेशान ना हो, सिर्फ टीडीएम आपको नहीं बताने वाला, आगे बहुत सारे और भी मैचेस हम खेलेंगे। यहीं पे इसी वीडियो में मैं आपको खेल के दिखाऊंगा। अभी आप देख सकते हैं तकरीबन 45% बैटरी रह गई है, यानी एक परसेंट ड्रॉप हुआ है पहले पाँच मिनट में। और इसी तरह से टेम्परेचर की अगर बात करें तो फ्रंट वाली साइड पे पहले पाँच मिनट गुजरने के बाद जो टेम्परेचर है ना वो 102 डिग्री फ़ारेनहाइट है, अठतीस डिग्री सेल्सियस है। और बैक वाली साइड पे भी यहाँ पे टेम्परेचर मैं आपको बता देता हूँ। बैक वाली साइड पे टेम्परेचर गाइज यहाँ पे आप देख लें एक सौ दो इशारिया तीन डिग्री फ़ारेनहाइट, यानी थर्टी नाइन डिग्री सेल्सियस है बैक वाली साइड पे इस फ़ोन का टेम्परेचर इस टाइम। अब आगे चलते हैं, थोड़ा मैं वीडियो को फास्ट कर देता हूँ। नौ दस मिनट अभी गुजर चुके हैं। अब आप देख सकते हैं इस टाइम इसकी बैटरी है 44%, यानी दो परसेंट ड्रॉप हुई है दस मिनट के PUBG के गेम प्ले पे। अब यहाँ पे थोड़ी देर बाद मैं आपको दोबारा से इसका टेम्परेचर भी बताऊँगा। यहाँ पे हम जाएंगे बूट कैंप और बूट कैंप में जाके आपको दिखाऊंगा, क्योंकि वहाँ पे हॉट ड्रॉप है, ज़्यादा लोग वहाँ पे आते हैं तो वहाँ पे ऑब्वियसली बड़े से बड़े फ़ोन में भी, महंगे से महंगे फ़ोन में भी थोड़े बहुत लैग्स आते हैं। तो देखेंगे इसमें भी लैग्स आते हैं कि नहीं, यानी आपको बेहतर अंदाज़ा हो जाएगा। मेरा मकसद यही है कि आपको अंदाज़ा हो सके। अब यहाँ पे दोबारा से टेम्परेचर ले लेते हैं। दस मिनट ऑलमोस्ट गुजर चुके हैं। इस टाइम एक सौ तीन इशारिया छः डिग्री फ़ारेनहाइट है फ्रंट वाली साइड पे, और बैक वाली साइड पे गाइज इस टाइम टेम्परेचर है, यहाँ पे क्लिक करके देखें तो एक सौ चार इशारिया तीन डिग्री फ़ारेनहाइट, यानी चालीस डिग्री सेल्सियस बैक वाली साइड पे। नीचे की साइड पे थोड़ा सा टेम्परेचर कम है, यहाँ पे सिचुएशन थोड़ी मुख्तलिफ है, यानी दस मिनट के बाद आपका फ़ोन थोड़ा बहुत हीट करने लग जाएगा। बूट कैंप पे मार्कर सेट कर लेते हैं गाइज और जाते हैं डायरेक्टली बूट कैंप पे। वहाँ जाके देखते हैं कि भाई लैग्स आते हैं या फिर नहीं आते। और बूट कैंप पे ज़ाहिर बात है, मैंने जैसे कि आप जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि अगर आप कोई भी डिवाइस यूज़ कर रहे हो तो बूट कैंप पे अगर ज़्यादा लोग आते हैं, कहीं पर भी अगर ज़्यादा लोग आते हैं तो डेफिनेटली थोड़े बहुत लैग्स हर डिवाइस में आते हैं। यहाँ पे मेरा मकसद यही है कि हम इस चीज़ को टेस्ट कर पाएँ कि किस कदर अच्छे तरीके से हैंडल करती है ये डिवाइस और किस तरह से ये डिवाइस मैनेज करती है fps को। तो यहाँ पे बूट कैंप पे भाई मैं देखें आपके सामने है कितने ज़्यादा लोग हैं, कितनी सारी कितनी सारी स्क्वाड्स हैं। यहाँ पे मैं लैंड कर लेता हूँ और आपको अंदर जाके दिखाता हूँ मज़ीद। यार डिवाइस लैग कर रही है, थोड़े बहुत लैग्स, थोड़े बहुत तो नहीं, काफ़ी सारे यहाँ पे लैग्स आ रहे हैं। लेकिन यार ये कॉमन है, मैंने जैसा कि आपको पहले बताया कि आप कोई भी डिवाइस लेते हो तो जहाँ पे ज़्यादा रश होता है वहाँ पे लैग्स आती हैं। यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग में आपको बेहतर अंदाज़ा हो जाएगा और अभी आपको पता चल रहा होगा कि इसमें थोड़े बहुत लैग्स आ रहे हैं। आप मेरे से बेहतर जज कर पाएंगे इस टाइम क्योंकि आप स्क्रीन पे देख रहे हो। अब यहाँ पे आपके सामने है इसकी परफॉर्मेंस। मैं अभी आपको अगला मैच भी खेल के दिखाऊंगा। यहाँ पे मैं बहुत जल्दी मर गया क्योंकि इतने ज़्यादा लोग थे, पूरी स्क्वाड का मैं मुकाबला नहीं कर सकता था। अभी यहाँ पे टेम्परेचर देखें तो भाई तकरीबन तेरह चौदह मिनट गुजर चुके हैं और बैक वाली साइड पे टेम्परेचर है तकरीबन एक सौ सात और फ्रंट वाली साइड पे एक सौ आठ डिग्री। और अभी दोबारा से एक मैच प्ले कर लेते हैं और ये मैच है हमारा इरेंजल में खेल रहे हैं इस टाइम। और अभी मैं जाता हूँ यहाँ पे किसी अच्छी सी जगह पे, मेरा मूड था, हाँ ये प्लेस बेटर है, यहाँ पे भी काफ़ी सारे लोग होते हैं और हॉट ड्रॉप है, यहाँ पे भी काफ़ी ज़्यादा डिवाइसेस लैग करती हैं। और इस टाइम आप देख सकते हो यहाँ पे लैग नहीं आया। लैंड करते वक्त लैग आता है, मैंने कोशिश की कि आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग में लैंडिंग दिखाऊं ताकि आपको लैग का अंदाज़ा हो सके। यहाँ पे लैग नहीं आया, काफ़ी ज़्यादा बेहतर रही परफॉर्मेंस। और भाई मेरा यहाँ पे गेम प्ले, मेरा तो नहीं भाई, छोटा भाई खेल रहा है, उसका गेम प्ले भी आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। आ, यहाँ पे आप देख सकते हो मुझे डिवाइस की जो परफॉर्मेंस है काफ़ी ज़्यादा डिसेंट लगी। यहाँ पे पीछे थोड़े बहुत सैनहॉक में आपको लैग्स देखने को मिले थे, लेकिन यहाँ पे मुझे कोई भी लैग देखने को नहीं मिल रहा। आपने अंदाज़ा लगाना है आपने इस डिवाइस को लेना है या फिर नहीं लेना। और भाई जिस प्राइस में ये डिवाइस आ रही है, आई थिंक अगर आपको थोड़े बहुत लैग मिलते भी हैं, क्योंकि हीलियो जी एटी कोई आप ये नहीं कह सकते कि आज ही आया प्रोसेसर, पहले भी इसके बहुत सारे रिव्यूज़ अवेलेबल हैं, बहुत सारे फ़ोन्स में ये प्रोसेसर ऑलरेडी आ चुका है, तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया यार आपके वक्त का। मैं उम्मीद करता हूँ आपका थोड़ा बहुत जो डाउट है ना वो क्लियर हो गया होगा। अब आपको फाइनली इसका बैटरी का बता देता हूँ। यहाँ पे 40 परसेंट बैटरी रह गई है 20 मिनट के गेम प्ले के बाद, यानी छः फ़ीसद बैटरी गिरी है। और टेम्परेचर की बात करें, फ्रंट वाली साइड पे टेम्परेचर है इस टाइम इस स्मार्टफोन का भाई 109 डिग्री फ़ारेनहाइट, यानी 42 डिग्री सेल्सियस, 43 डिग्री सेल्सियस तकरीबन फ्रंट वाली साइड पे। और भाई बैक वाली साइड पे यहाँ पे टेम्परेचर की बात करें तो 109 डिग्री फ़ारेनहाइट और 42.7 डिग्री सेल्सियस है। यहीं पे साइड्स पे और थोड़ा नीचे टेम्परेचर की सिचुएशन डिफरेंट है, आपको अंदाज़ा हो गया होगा। गाइज़ मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर आपको ये वीडियो ज़रा सी भी हेल्पफुल लगी तो भाई लाइक लाजमी कीजिएगा। मेरी ये पूरी कोशिश है कि आप डिसीजन लेने में कामयाब हो जाएं कि आपने ये फ़ोन लेना है या फिर नहीं लेना। आपने सारा कुछ देख लिया किस तरह से परफॉर्म किया इस स्मार्टफोन ने, और आपको अब तक अंदाज़ा हो गया होगा कि आपने ये स्पार्क 7 Pro को लेना है PUBG के लिए या फिर नहीं लेना। अब भाई इसका मैं कैमरा टेस्ट करने का भी सोच रहा हूँ। अगर आप लोगों में से किसी ने कहा तो मैं कर दूँगा, अगर आपने नहीं कहा तो फिर मैं नहीं करूँगा। एक पोल डालने की कोशिश करूँगा जिसमें ज़्यादातर यही कोशिश होगी मेरी कि आप लोग अपना ओपिनियन दें। बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। अल्लाह हाफिज़।